हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे से होंगे। तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम fractions को ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं। सो, दोस्तों एग्जाम्पल लेते हैं कि हमारे पास दो fractions हैं, three divided four plus eight by four. Okay, so guys आपने देखा कि जो bottom numbers हैं दोनों के वो same है। सो गाइस अगर ऐसी सिचुएशन है तो आपको इन दो नंबर्स को ऐड नहीं करना। ओके, आपको सिर्फ ऊपर वाले नंबर्स को ऐड करना है और इनको आपको एज ए कॉमन ट्रीट करना है। सो, आपको इनको कैसे करना है सॉल्व, तो इसके लिए आपको फोर, क्योंकि दोनों में same है तो एज ए common number हम इसको ऐसे फोर लिख देंगे। ओके, और अब हम सिर्फ ऊपर वाले नंबर्स को ऐड करेंगे। सो थ्री प्लस एट हम इसको ऐसे कर देंगे। ओके, और जब हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा इलेवन बाय फोर। तो गाइज ये करेक्ट आंसर है। अब कुछ लोग क्या करते हैं, वो ये करते हैं कि वो इन दो नंबर्स को भी ऐड कर लेते हैं और ऊपर वाले नंबर्स को भी ऐड कर लेते हैं। सो फॉर एग्जांपल अगर इन दो नंबर्स को ऐड करें तो ये आएगा एट और ऊपर वाले नंबर्स को ऐड करें तो आएगा इलेवन, तो उनका आंसर आता है इलेवन बाय एट, जो कि एक रॉन्ग आंसर है fractions के लिए, और fractions को हम ऐसे सॉल्व नहीं करते। तो ये एक चीज माइंड में रखने वाली है। तो दोस्तों अब दूसरे पार्ट में हम देखेंगे कि कैसे हम fractions को सब्ट्रैक्ट करते हैं या कैसे उनको माइनस करते हैं। सो फॉर एग्जांपल हमारे पास दो fractions हैं, seven by eight minus three by eight. Okay, so अब आप इनमें देख रहे हैं कि नीचे वाले जो दोनों नंबर्स हैं वो same हैं, तो उनको हम एज ए कॉमन लिखेंगे जैसे हमने पिछले वाले पार्ट में किया। सो अब हम यहाँ पर एट लिख देंगे। ओके, और ऊपर वाले नंबर्स को हम जो कि सेवन और थ्री है उसको माइनस कर लेंगे। ओके, तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो आएगा four divided by eight. Okay, so ये है करेक्ट आंसर। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं, वो इस एट को और इस एट को प्लस कर देते हैं या माइनस कर देते हैं तो आंसर गलत आता है। तो इसको हमेशा, क्योंकि ये दोनों नंबर same है, इसको हम एज ए कॉमन लेंगे और सिर्फ ऊपर वाले नंबर को हम माइनस करेंगे तो हमारे पास आंसर यहाँ पर आ जाएगा फोर बाय एट, जो कि करेक्ट आंसर है। सो गाइस अगली वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम fractions को सॉल्व करते हैं अगर ये bottom वाले नंबर्स भी डिफरेंट हों। ओके, सो उसके लिए आप मेरी नेक्स्ट वीडियो पे क्लिक कीजिए।